नमस्कार दोस्तों आज हम लोग जानेंगे हमारे ट्रक हापड में इस्तमाल होने माले मिष्ट केनन के बारे में देखे दोस्तों यह हमारा मिष्ट केनन है इसका उपयोग हम लोग डश्ट को कंट्रोल करने के लिए ट्रक हापड में करते हैं इसका पूरा नोजल अभी जाम हो चुका है दोस्तों जिसका अच्छे समलोग अभी क्लिरिंग करेंगे और रिफिक्सिंग करेंगे उसका प्रोसेस अभी आप लोग अच्छे से देख पाएंगे देखे दोस्तों अभी बारी बारी से हमारा भाई सभी नोजल को खोल रहा है यह देखे सभी नोजल को नोजल का जो केप है उसको खोलने के बाब ने हम लोग इबार चला करके देखे हैं दोस्तों कि हमारा कितना नोजल चोक है उसी के हिसाब से हम लोग सभी नोजल को खोल करके क्लिनिंग करेंगे इसमें बहुत बारी खोल होता है दोस्तों इसको खोल करके अच्छे से क्लिन करना जरूर रहता है अभी देखिए हम लोग का अच्छे से उसमें प्रेसर नहीं आ रहा था चोक था इसलिए दोस्तों अभी पूरा नोजल कोई खोल करके बाहर अच्छे से कोई भी बर्तन में पानी में रखकर क्लिन करना पड़ेगा यह देखिए दोस्तों बारी बारी से लगबग हम लोगों ने सभी नोजल को खोल लिया है जो लास्ट नोजल है उसको भी हमारा भाई जो है खोल रहा है अभी यह देखिए अभी टोटल हम लोग नोजल को खोल लिया है सभी को अभी हम लोग एक बार इसको फ्लसिंग कर लेत जितने में रश्ट रहेगा निकल जाएगा यह देखे दोस्तों इधर हमारा क्लिनिंग चालू हो गया है एक बरतन में सभी नोजलों को पाणी में डूबो करके अच्छा से एक वायर पतला सवायर लेकर के इसको अभी हम लोग क्लीन कर ले रहे हैं अच्छा से क्लीन कर दोस्तों यह देखे हम लोग ने बारी बारी से सभी नोजल को क्लीन भी कर लिया है यह देखे दोस्तों आपको दिक रहोगा इसमें बहुत ही बारिक होल रहता है जिसमें आपका रश्ट जाकर बैड़ जाता है उसके बाद में इसमें अच्छी से फुहारा नहीं निकलता और वो हमारा एयर हवा के साथ में मिलकर अच्छे से मिष्ट नहीं बनाता यह देखिए दोस्तों हम लोग लाश्ट में वर फिर इसको फ्लसिंग कर ले रहे हैं देखिए आपके सामें दिकर होगा कितना मटमेला पानी आ रहा है और देखिए इसके लाइन में आपका हमारा एक इलेट लाइन में हमारा एक वाई इस्टेनर दिया हुआ है उसका भी हमारा जो फिल्टर है इस्टेनर है उसको भी अच्छे से निकाल कर क्लीन कर लेंगे यह देखिए दोस्तों यही इसका इस्टेनर है यही जो है कचड़ा को को रोखने का यह काम करता है अभी इसमें बहुत ज्यादा रश्ट भर गया से दोस्तों अभी अच्छे से क्लिन करके डाल देंगे और देखिए लाइन को पुरा फ्लसिंग कर देंगे ताकि दुबारा नोजल हमारे जल्दी से चोक ना हो कि फ्लसिंग कर लिए हैं दोस्तों अब फिर से अच्छे से हम लोग वाई श्टेयर को परी फिक्सिंग कर देते हैं कि ताकि दुबारा फिर हमारा जब लाइन में रहे चले तो उस बीच में कोई भी रश्ट आये तो उसमें वह हमारा यहां रुख जाए अब बारी बारी से दोस्तों पूरा क्लिनिंग करने के बाद फिर हम लोग नोजल को बारी बारी से लगा रहे हैं देखिए आप लोग को दिखाई दे रहा होगा नूजल को लगा लेंगे दोस्तों अच्छे से, उसकी बाद में देखिए अभी आपके नोजल लगाने बाद हमारा टाइटनेस चल रहा है, अच्छे से बारी बारी ज़ात पूरा हमारी ताइटनेस कर लेंगे, ताकि हमारा प्रेसर आए इस अब इसका हम लोग ट्राया ले लेंगे दोस्तों कि हमारा कैसा यह मिश्ट बना रहा है देखे दोस्तों बहुत अच्छा यह मिश्ट बना रहा है अभी हमारा जो काम की हो बहुत अच्छा हमारा सक्सेज हो गया दोस्तों बस दोस्तों आज के लिए इतना ही आगे आप से फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ धन्यवाद दोस्तों